नमस्कार मित्रों, भगवान शीव के बहुत सारी बरढ़ होते हैं, तो उनी मीं से एक बरढ़ होता है पशुपती बरढ़, पशुपती बरढ़ आप कैसे कर सकते हैं, तो इसे की जानकार आज अम आपके लिए लेकर आइे हैं पशुपती व्रत को केवल पांच सोवार ही करना होता है लगातार और एक ही मंदर में पूजा करनी होती है मंदिर नहीं बदला जाता पहले सोवार जहां पर आपने पूजा किये है वहीं पर पांच सोवार लगातार पूजा करनी है इसमें छे दीपक चलाने का महत्व है पाच दीपक मंदिर में चलाने होते हैं और एक दीपक अपने घर के में गेट के राइट हैंड साईड चलाना होता है तो पशीपती प्रत जिन व्यक्तियों के जीवन में कुछ समस्या आ रही है कुछ शारिलिक समस्याई हैं वियपार समंदी समस्याइं करजा नहीं होता रहा और भी बहुत सारी समस्याइं ऐसी हैं जो हम किसी से शेयर भी नहीं कर सकते तो यह सब समस्याओं का अंथ होता है अगर आपके मन में कोई इच्छा है वह भी पशुपती व्रत करने से पूरी हो जाती है पशुपती व्रत में सुभे और शाम पूजा करनी होती है जिस प्लेट को लेकर आप सुभे मंदिन में जाते हैं उसी प्लेट को शाम को भी लेकर जाना है उसमें चे दिपक रखने है, पांच दिपक, भगवान शीव मंदिर में चढ़ाने है और एक दिपक अपने मुख्य द्वार पर जलाना है शाम के समय इसमें भोजन क्या करें? तो इसमें तीन जगा भोजन शाम को निकाला जाता है और फल आहर ही लिया जाता है इसमें ना तो आप नमक खा सकते हूँ, ना ही अन खाया जाता है, फलवार में आप चाये तो साबुताने की खीर बना लेजिए, सिंगहडे का आटे का हलवा भी बना सकते हैं, तो तीन जगा आगर आपने हलवा बनाया है, तीन जगा उसको निकालना है, दो जगा जो आपने ह हलवा पनाया है वहश्ची मंतिर में चढ़ा कराना है शाम के समय और एक कटोरी हलवे की परशाद रूप में आपने घर लेकर आनी है और उसी को खा कर शाम को व्रत पूरुन करना है पांच सों भर पशुपती व्रत करें और मन की पूरी इच्छाएं पून करें इस परकार प भगवान शीव के चणों में अर्पित करें और साथ में बेल पत्र बेल पत्र आपकी शर्दा है 11, 21, 31, 108 जितने में आप लेकर जाना चाहते हैं पांच व्रत में सारी बेल पत्र चढ़ाई भगवान शीव का विशेक करें और नारेल चढ़ाई साथ में पंडे जी के लिए सीधा ले जाएं सीधे के अंदर आप आटा, गोड, चावल, नमग, हल्दी, खाने पिने का सारा समान सूखे में ले जाएं ताकि वो किसी के काम भी आ जाएं तो पांच वे व्रत में हैं सब चढ़ा कर आना है और अपनी मनो कामना या इच्छा जो भी आपकी है वो बोल कर आनी है मंदिर में तो इस परकार पशुपती व्रत किये जाते हैं पांच यहाँ आप किसी भी सोंवार से शुरू कर सकते हैं इसमें कोई खास उद्यापन नहीं होता सिरफ ये सिंपल सा व्रत जो सभी मनो कामनाओं को पोन करने वाला लेकिन इसमें सुभे और शाम दोनों स पका इसमें सबसे अधिक महत्व है तो इस दीन आप नमक और अन ना खाएं फलहार खाएं प्याज लसन ना खाएं मास मदिरा ना खाएं पशुपती व्रत ऐसा है जो मन की सभी च्छाएं पोन करता है जीवन में आ रही सभी तरह के समस्याओं का अंत करना है यह व्रत आप किसी भी सोमार से शुरू कर सकते हैं तो इस प्रकार मीत्रों भगवान शी भोले और मातापार्वती के लिए पशुपती व्रत बिल्कुल साधारण और सिंपल पूजा विदी के साथ आप कर सकते हैं और मन की च्छाएं पोन कर सकते हैं आज की है जानकारी अगर आपको सब्सक्राइब करें, कमेंट बोक्स में, ओम नमो शिवाय वश्रीक